अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी fruity chana chaat. Friends, chaat तो आपने कई बार खाई होगी मगर इस तरह से कभी नहीं खाई होगी। इसे हम थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना, बस मिनटों में ये हमारी तैयार हो जाती है। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पैन में मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाला है। इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं जाएगा, इसमें कुछ गरम मसाले जाएंगे। वन टीस्पून काली मिर्च, दो बड़ी इलायची हैं, चुटकी भर हींग, पाँच से छः लौंगें और दो तेज़पात के पत्ते। ये सब हम इसमें डाल देंगे। इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। ये एक इंच का अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है और पाँच से छः हरी मिर्चें, एकदम मैंने इनको बारीक बारीक चॉप कर लिया है, बिल्कुल फाइन हम इसे चॉप करेंगे। इसको भी हम इस तरह से डाल के भून लेंगे। टू टीस्पून भर के मैं इसके अंदर ये धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और one teaspoon red chilli powder. आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी चटपटा अगर पसंद करती हैं तो आप डाल सकती हैं। थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। थोड़ा सा मैं इसके अंदर नमक ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसको हम देखिए जब ऑयल हमारा ये थोड़ा सा ऊपर आने लगेगा तब तक हम इसे भून लेंगे। जब ये हमारा मसाला भुन जाएगा तो ये मैंने चने लिए हैं, ये 200 ग्राम चने हैं। इनको मैंने रात भर के लिए भिगो दिया था और प्रेशर कुकर में 15 मिनट के लिए इस तरह से गला लिया है। देखिए बिल्कुल हमारे चने गले हुए होने चाहिए और इनका जो पानी है वो भी हम इसमें डाल देंगे। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये रही इसकी जान। कसूरी मेथी मैंने यहाँ पर ली है, ड्राई कसूरी मेथी है। कसूरी मेथी और काले चनों का जो कॉम्बिनेशन होता है, रब ने बना दी जोड़ी। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और खुशबूदार ये हमारे चने तैयार होंगे। इसको हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे और इसको हम कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे जो हमारे चनों का जो सारा टेस्ट है इसके अंदर आ जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। देखिए इसका पानी भी थोड़ा-थोड़ा सा ड्राई हो गया है। हमें इसका पानी बिल्कुल ज़्यादा नहीं सुखाना है, थोड़ा सा इसके अंदर मॉइस्चर होना चाहिए। देखिए इस तरह से बस यह बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे ढक के अलग रख देंगे। हमारे चने बिल्कुल तैयार हैं। चलिए अब हम इसके अंदर और जो चीज़ें डालेंगे हम उसकी असेंबलिंग आपको मैं दिखाती हूँ। सबसे पहले हम ये जो हमने चने अपने बॉईल कर लिए हैं ये हम इसके अंदर बाउल में डाल देंगे। ये मैंने वन लार्ज साइज़ का प्याज लिया है, इसको मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है और पाँच से छः हरी मिर्ची। अगर आपको ज़्यादा चटपटा पसंद है आप ज़्यादा डाल लीजिए। ये एक खीरा मैंने लिया है और एक लार्ज साइज़ का टमाटर, इसको भी मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है। ये मैंने एक आलू लिया है मीडियम साइज़ का, इसमें मैंने थोड़ा सा जर्दे वाला जो येलो फूड कलर आता है वो डाल के बॉईल कर लिया है। देखिए एकदम खूबसूरत सा ये हमारा आलू लगने लगा है, इसको भी हमने चॉप करके टुकड़े डाल दिए हैं। एक नींबू का रस मैं इसके अंदर डाल दूँगी। और ये रहा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, ये बहुत ही ज़्यादा इसके टेस्ट को इन्हेंस कर देता है। ज़ीरा पाउडर आप ज़रूर डाला करें। और थोड़ा सा हम इसके अंदर चाट मसाला डाल देंगे।
इसको एक नाइस फ्रूटी फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर ये अनार दाने लिए हैं, एकदम फ्रेश अनार। मैं इसके अंदर ये आधा कप अनार के दाने इसके डाल दूँगी। आप चाहें तो इसे ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अनार के दाने डालने से देखिए और ज़्यादा एकदम कलरफुल सा लगने लगा है, कितने ज़्यादा अच्छा अभी से हमारी ये चाट लगने लगी है। थोड़ा सा मैं इसके अंदर ये फ्रेश कोरिएंडर ऐड कर दूँगी। इसको हम एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे। सारे जो मसाले हमने इसमें डाले हैं और जो चने और ये हमारी सब्जियां सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है, एकदम चटकारेदार, मज़ेदार और कलरफुल। इसको सर्व करने के दो तरीके हैं फ्रेंड्स। आप चाहें तो उसको जिस टाइम आपने बनाया है गर्मा गर्म उस वक्त भी सर्व कर सकती हैं या फिर आप इसको रूम टेम्परेचर पे रख के भी सर्व कर सकती हैं। देखिए कितना आसान है इसे बनाना। आप चाहें तो इसे पहले से चने तैयार कर लीजिए, एक दिन पहले या दो दिन पहले, और जब भी आपको असेंबल करना हो आप इसमें वेजिटेबल्स और ये फ्रूट काट के मिला दीजिए। एकदम चटकारेदार। आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप इसके अंदर और ज़्यादा मिर्चें या फिर नींबू का रस और ज़्यादा डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you.